नमस्कार दोस्तों सन्राजर्स हैदराबाद के खिलाफ चैने सुपर किंग्स के सांदार जीत के बाद बदल गया IPL 2023 का पुड़ा पॉइंस टेबल जीत के बाद चैने की टीम को हुआ पॉइंस टेबल में बड़ा फाइदा तो क्या है पुड़ा पॉइंस टेबल दिखाएं जहां सन्राजर्स हैदराबाद की टीम ने टॉस हार कर बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवरो में 7 विकेट खोकर 134 रन ही बना सकी जिसमें हैदराबाद के लिए अभी सीक सर्मा ने सबसे अधिक 34 रन बनाए जहां डेवन कॉनबे ने 70 रनों की तोफानी पाड़ी खेली तो वहीं रितुराज गायकवर ने 35 रन बनाए और चेने की टीम ने 18 ओवर 4 गेंदो में इस मैच को 7 विकेटों से जीत लिया इस जीत के बाद चेने सुपर किंग्स को पॉइंस टेबल में बड़ा फाइदा पॉइंस टेबल की ओड़ तो पहले अस्तान पर अभी भी राजास्तान रॉयल्स की टीम बनी हुई है जिनके 6 मैचों में 4 जीत 2 हार के बाद पॉइंस टेबल पर 8 अंक है तो दूसरे नमबर पर लखनो सुपर जोयंस की टीम है जिनके 6 मैचों में 4 जीत 2 हार के बाद पॉ पॉंच टेवर पर शe अंक मौजूद और इंद्यांज योईot मूंबई इंडियंज की टीम है चुनालफें बाद साथमे नमे पर फजार का झालफेंज की zbyuld पर केबल चार अंक मौझूद है वही नौमे नमर पर हैदराबाद की टीम है जिनके छे मैचों में दो जीत और चार हार के बाद पॉइंच टेबल पर केबल चार अंक मौझूद है वही दसमें और आखरी अस्थान पर डेली कैपिटल्स की टीम है जिनके छे मैचों में एक ज